दोस्तों नमस्कार। 2024 का चुनाव हम सबके सामने है। 10 महीने से भी कम समय रह गया है 2024 के चुनाव में। और हमें ये पता है कि जब हिंदुस्तान में चुनाव होते हैं और ख़ासकर जब नेशनल इलेक्शंस होते हैं तो देश में एक सबसे बड़ा पॉलिटिकल इवेंट होता है। उसके साथ साथ हिंदुस्तान के चुनाव अपने आप में एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल इवेंट भी होता है। फाइनेंशियल इवेंट मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जितना एक्सपेंडिचर पॉलिटिकल पार्टीज करती हैं और जितनी बाकी एजेंसीज जो अपने हिसाब से पॉलिटिकल पार्टीज को सामने लाना चाहती हैं, क्योंकि उनका भी मकसद है हिंदुस्तान की राजनीति में हस्तक्षेप करना, वो भी अपनी तरफ से काफ़ी एक्सपेंडिचर करते हैं। अरबों रुपए का खर्चा होता है, इसका मतलब किसी ना किसी की तो जेब में वो जाएगा, निश्चित रूप से उससे प्रॉफिट भी होगा। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज तब आती है जब आपके पास मुद्दे नहीं हो और आप मुद्दे क्रिएट करें। और जब आप मुद्दे क्रिएट करते हैं तो आपको एक पूरा टूल किट चाहिए, आपको कुछ एक्टर्स चाहिए, उन एक्टर्स के पीछे कुछ डायरेक्टर्स चाहिए और पैसा चाहिए। ये सब जब ये सारी चीजें मिल जाती हैं तो एक राजनीतिक अखाड़े में कई खिलाड़ी कूदने लगते हैं। जहां तक राजनीतिक पार्टियों की बात है, उनका तो काम है चुनाव लड़ना। निश्चित रूप से उनको लड़ना चाहिए, क्योंकि अगर वो अपनी बात जनता के सामने नहीं रखेंगे तो राजनीति में या डेमोक्रेसी में पॉलिटिकल पार्टीज के एग्जिस्टेंस का और उनके काम करने का, उनके एजेंडा का पता लोगों को कैसे पड़ेगा। इसलिए ये ज़रूरी है कि राजनीतिक पार्टियां चुनाव में बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। इंटरेस्टिंग तब हो जाता है जब जिन लोगों का राजनीतिक रूप में सीधा हस्तक्षेप नहीं है, लेकिन वो पर्दे के पीछे से राजनीति का खेल खेलना चाहते हैं। इसमें देश में कुछ ताकतें हैं और इस दुनिया में बहुत सी ऐसी विदेशी ताकतें भी हैं जो भारत में हस्तक्षेप चाहती हैं। कारण बहुत सिंपल है। हिंदुस्तान आज दुनिया की एक सबसे बड़ी मार्केट है या सबसे बड़ा बाजार है। कौन नहीं चाहेगा कि हिंदुस्तान में अपना माल बेचे, खासकर जब ग्लोबलाइजेशन के समय में अस्थिरता की स्थिति सब जगह बनी हुई है और उस स्थिति के अंदर जब पूरी तरफ से, चाहे वो चाइना का कन्फ्लिक्ट हो, चाहे वो यूक्रेन रशिया का कन्फ्लिक्ट हो, चाहे अमेरिका का इन्फ्लेशन हो या यूरोप के अंदर अपनी स्टेगनेंट इकोनॉमी हो, तो अगर बाकी देश हिंदुस्तान में अगर अपना पैर जमाना चाहते हैं तो कोई बुराई नहीं।
अगर वो कानून के हिसाब से काम करें, किसी को ऐतराज भी नहीं। लेकिन खेल तब होता है जब गैर कानूनी तरीके से गैर कानूनी हथकंडे अपना के उन लोगों का इस्तेमाल किया जाए जो अपने आप को टूल किट का हिस्सा बना के इस देश में अराजकता को स्प्रेड करना चाहें या उछालना चाहें। इससे उनका राजनीतिक लाभ हो ना हो, आर्थिक लाभ ज़रूर होता है। आपको याद है कि जब चुनाव होते हैं तो ऐसी बहुत सारे लोग हैं जिनका काम होता है भीड़ इकट्ठा करना। अब भीड़ इकट्ठा करना अगर है तो आप ये मान के चलिए कि अगर आपको भीड़ लानी है तो कोई भी मजदूर या कोई भी इंसान अपना काम धंधा छोड़ के किसी पॉलिटिकल रैली में क्यों जाएगा? उसको क्या मिल रहा है? जब तक आप उसको कंपनसेट नहीं करेंगे तो अपना काम धंधा छोड़ के किसी भी रैली में क्यों जाएगा? इसीलिए अक्सर ये कहा जाता है कि पॉलिटिकल रैलीज बहुत एक्सपेंसिव काम हो गया, क्योंकि हर आने वाले को कुछ ना कुछ देना पड़ता है, क्योंकि अगर वो अपनी रोज़मर्रा की दिहाड़ी, जिसको हम डेली वेजेस बोलते हैं, अगर वो ख़राब करता है या काम पे नहीं जाएगा तो उसको नहीं मिलेगा, तो बदले में तो उतना देना ही पड़ेगा। ये स्थिति हर पॉलिटिकल पार्टी को पता है। लेकिन आजकल इस तरह के जो अराजकता के काम हैं उसमें ठेकेदार भी आ गए। ये एक नया बिजनेस मॉडल है दुनिया में। जैसे जॉर्ज सोरोस ने पहले भी बोल दिया कि हिंदुस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है मुझे वो पसंद नहीं है, क्योंकि वो भारत को आत्मनिर्भर बनाना चाहते हैं, जो मेरे और मेरे जैसे बाकी लोगों के कमर्शियल इंटरेस्ट के अगेंस्ट है। हम नहीं चाहते भारत आत्मनिर्भर बने, तो इसके लिए ज़रूरी है कि भारत की लीडरशिप को बदला जाए, भारत के एक्शन प्लान और पॉलिसी प्लान को बदला जाए। अगर भारत आत्मनिर्भर हो जाता है तो 140 करोड़ लोगों का देश दुनिया के लिए एक हाथ से जाता हुआ बाजार है, जो कोई नहीं चाहेगा। इसीलिए हिंदुस्तान में कठपुतली सरकार का होना सबके लिए फायदे में है, इंक्लूडिंग इस देश में रहने वाले वो दलाल जो कमीशन का बिजनेस करना चाहते हैं या जो अराजकता फैला के अपनी रोजी रोटी कमाना चाहते हैं। जैसे ठेकेदारों का काम होता है कि आप सर्विस प्रोवाइड करो और सर्विस चार्जेस लो, इस तरह से आंदोलनजीवी और जो राजनीतिक ठेकेदार हैं, इन लोगों की भी कमाई ऐसे ही होती है। तो अगर जॉर्ज सोरोस एक बिलियन डॉलर हिंदुस्तान में इन्वेस्ट करना चाहते हैं यहाँ की पॉलिटिकल स्टेब्लिशमेंट को बदलने के लिए और अपने हिसाब से यहाँ का पॉलिटिकल सिस्टम चलाने के लिए, तो क्या जॉर्ज सोरोस खुद आएंगे? ऐसा तो है नहीं। तो उनके नीचे भी पूरी संस्थाएं हैं, पूरा ऑर्गेनाइजेशन है जो इस तरह के काम करता है।
और उस संस्था का काम है कि हिंदुस्तान के ऐसे लोगों को ढूंढना जो पैसे के लिए बिकने को तैयार हैं और जो अपने साथ भीड़ इकट्ठी करके ला सकें। इंटरेस्टिंग चीज ये है कि जितने भी आपको आंदोलनकारी लोग दिखते हैं, कभी आप उनकी व्यक्तिगत जिंदगी के बारे में एक नजर डालिए। ये लोग हर तरह की लग्जरी का इस्तेमाल करते हैं, आंदोलन करते हैं और कोई काम धंधा नहीं है तो इनका गुजारा कैसे चलता है? इनकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है? क्योंकि ना तो ये किसी संस्था में है, क्योंकि अगर आप किसी संस्था में हैं तो वहाँ का कानून है कि आप किसी भी राजनीतिक एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आप वो नहीं करेंगे। तो ये जो लोग हैं, अगर ये अपना काम धंधा नहीं कर रहे, इनके पास कोई स्किल नहीं है, तो इनका गुजारा, इनकी लग्जरी, इनकी शान शौकत का खर्चा कौन उठा रहा है? क्या ये वाजिब सवाल है या नहीं है? इसीलिए आपने देखा होगा जैसे ही चुनाव नजदीक आते हैं ये लोग एक्टिवेट हो जाते हैं। इनका बिजनेस मॉडल यही है कि आप राजनीतिक दलों के लिए दलाली करो, उनके नियत के हिसाब से, उनकी ज़रूरत के हिसाब से भीड़ इकट्ठी करो। अगर भीड़ इकट्ठी नहीं होने से काम बनता है तो आप प्रदर्शन करो, और अगर प्रदर्शन से भी काम नहीं होता है तो आप अराजकता फैलाओ। किसान आंदोलन हमने देखा, जितने किसान नेता हैं, मैं उनसे आज तक एक सवाल पूछ रहा हूं, लेकिन इन बेचारों के पास टाइम ही नहीं है कि जिस काम के लिए आंदोलन कर रहे थे उस कागज को पढ़ भी लें। आज तक ये लोग नहीं बता पाए कि किसान आंदोलन जिन तीन कानूनों के लिए किया गया उसमें से कौन सी लाइन किसान विरोधी थी। आज दो साल से ऊपर हो गया, इनको आज तक फुर्सत नहीं मिली कि दो पेज का कानून पढ़ के बता सके। या तो ये अज्ञानी है, इनको पढ़ना नहीं आता है, या ये जानबूझ के समाज को धोखा देते हैं। और दुख की बात यह है कि बाकी समाज में और मीडिया में भी लोगों ने वो कानून लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ के जनता को समझाया। और हम ये जानते हैं कि जो हमारा कृषक समाज है, ज़्यादातर जो गांव में रहता है, उसमें साक्षरता की अनुभव की कमी है। लेकिन जो अपने आप को नेता बोलते हैं, क्या वो इतने अनाड़ी हैं कि उनको कानून भी समझ में नहीं आया? पहली बात। तो आज तक एक बार और मैं निवेदन कर रहा हूं कि कम से कम अब तो बता दें कि कौन सी लाइन खराब है, पहला। फिर थोड़े समय पहले हमने ये देखा था कि अग्निवीर को लेकर तमाशा हुआ कि आप भारत की फौज के लिए रिक्रूटमेंट पॉलिसी कैसे बदल सकते हैं।
क्या हिंदुस्तान की फौज और हिंदुस्तान की रक्षा के लिए क्या हमें इन नेताओं की जिम्मेवारी या इनसे परमिशन लेनी पड़ेगी? जो लोग दलाली करते हैं, जिनका अपना एक्सपर्टाइज कुछ नहीं है, वो सब लोग खड़े हो गए अग्निवीर पॉलिसीज के अगेंस्ट में, जिनको खुद नहीं पता कि डिफेंस सर्विसेज काम कैसे करती। और अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट ने जब ये मुद्दा कोर्ट में गया तो कोर्ट ने अग्निवीर पॉलिसी के फेवर में डिसीजन दिया। उसके बाद ये लोग चुप हो गए, लेकिन सैकड़ों करोड़ रुपए की संपत्ति इस देश की बर्बाद कर दी। आजकल एक नया शोर चल रहा है खिलाड़ियों को लेकर जंतर मंतर पे प्रदर्शन। दुख की बात यह है कि जब इन खिलाड़ियों ने प्रदर्शन किया, मैं भी अपनी जिंदगी में खिलाड़ी रहा हूं, मैं बास्केटबॉल खेलता रहा हूं, मैं यूनिवर्सिटी का कैप्टन रहा हूं, कॉलेज का कैप्टन रहा हूं, कॉलेज का जनरल कैप्टन रहा हूं, वेस्ट जोन से मैं नेशनल तक बास्केटबॉल खेला हूं। मुझे पता है खिलाड़ी का दर्द क्या होता है, कितनी मुश्किल होती है, कितनी मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन जब उनकी डिमांड थी, सुप्रीम कोर्ट तक गई और सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली पुलिस को फटकार लगाई कि आप एफआईआर क्यों नहीं दर्ज करते हैं, आप एफआईआर दर्ज करके इन्वेस्टिगेशन करें। जब देश के हाईएस्ट कोर्ट ने इस बात को मान लिया कि बिल्कुल आपको न्याय मिलना चाहिए, उसके बाद प्रदर्शन का औचित्य क्या है? अब इनका ये कहना है कि आप पाँच दिन में, दस दिन में, दो हफ्ते में हमारे हिसाब से आप डिसीजन लीजिए, तो क्या देश की न्याय व्यवस्था अराजक तत्व डिसाइड करेंगे कि कैसे समरी ट्रायल होगा और कैसे किसी को फांसी दे दी जाएगी? क्या इनकी ये डिक्टेटरशिप चलेगी यहाँ पे? लेकिन इनका पर्पस खिलाड़ियों को न्याय दिलाना नहीं है। पहले उन्होंने किसानों को, ये जो टूल किट के माध्यम से जो इस देश के आंदोलनजीवी हैं, पहले उन्होंने किसानों को बरगलाया। किसानों के हित में बने हुए तीनों कानूनों को दलालों की मदद से पैसे पैसे के जोर पे इन्होंने किसान आंदोलन खड़ा किया और उसके बाद चुनाव लड़ा और सबकी जमानत जब्त हो गई। तो इनको ये बात समझ में आ गई कि किसानों के मतलब आंदोलन से इनका कोई बहुत ज़्यादा फायदा नहीं हुआ, जो भी हुआ वो कमर्शियल गेन हुआ, पॉलिटिकल गेन नहीं हुआ। फिर उन्होंने अग्निवीर का तमाशा उठाया, उसमें भी इनको कोई पॉलिटिकल गेन नहीं हुआ। अब तीसरा इन्होंने खिलाड़ियों का मुद्दा उठाया, सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दे दिया, लेकिन ये लोग घर जाने को तैयार नहीं। हकीकत यह है कि इनकी प्रॉब्लम यह हो गई कि आंदोलन तो शुरू करना आता है, लेकिन आंदोलन बंद कब करना है और कैसे करना है, इस पे ये दिमाग नहीं लगाते।
और होगा ये कि खिलाड़ी बेइज्जत होके घर जाएँगे, क्योंकि अल्टीमेटली निर्णय तो कानून के हिसाब से होगा। जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि आप इन्वेस्टिगेशन करें और <clears throat> इस पे सारे पेपर जब सुप्रीम पुलिस जब इन्वेस्टिगेट करके कोर्ट में लेके जाएगी तो तथ्यों के आधार पे, विटनेसेस के आधार पे निर्णय लिया जाएगा। और मान लीजिए कि अगर कहीं कुछ गलत हुआ है और सुप्रीम कोर्ट ने जिसके खिलाफ चार्जशीट है या एफआईआर हुई है उसके खिलाफ अगर निर्णय लेता है तो न्याय हो जाएगा। और अगर कोई कानून में या कोई भी इन्वेस्टिगेशन में किसी भी तरह की कोई खामी नहीं पाई जाती है और सुप्रीम कोर्ट उसको बरी कर देता है जिसको ये कटघरे में खड़ना खड़ा करना चाहते हैं, तो ये क्या कहेंगे कि ये देश का कानून व्यवस्था भी बिक गई है जैसे ये लोग हैं। दुख की बात यह है कि अगर इनके मन मुताबिक काम नहीं होता है तो ये हर इंसान पे, हर संस्था पे आरोप लगाते हैं, क्योंकि इनकी मजबूरी यह है कि जिन जो इनके स्पॉन्सरर हैं वो चाहते हैं कि इस देश में अराजकता बनी रहे, किसी तरह से इस देश का डेवलपमेंट धीरे हो। और ऐसे लोग इस देश में बिकने को तैयार रहते हैं जो इस देश की प्रगति में बाधक हैं। उनके पास एक ही खासियत है कि वो भीड़ इकट्ठी कर सकते हैं और उनके अनुयायी भी ये नहीं सोचते कि सही क्या है और गलत क्या है। इसीलिए जो मैंने आपको एक वीडियो बना के दिखा बताया था कि Brainwashing किसको बोलते हैं, अगर आपने नहीं देखा तो उसको ज़रूर देखिए। उसका लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये लोग अपने अनुयायियों की Brainwashing करते हैं, सरकार के खिलाफ बातें करते हैं और इनको भड़काने वाले और इनको भड़का के जो इनकी कमाई है, इनका जो पैसा देने वाले लोग हैं, उनकी भी कमी नहीं। तो दोस्तों, ये जो हंगामा है ये अभी रुकने वाला नहीं है। अगले 10 महीने आप देखेंगे कि इस देश में और कई तरह के तमाशे होंगे, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि 2024 का चुनाव है। दो बार मोदी सरकार को जनता ने मौका दिया। अब आप सोचिए कि कोई पॉलिटिकल पर्सन जिसने अपनी पूरी जिंदगी कुर्सी तक आने के लिए लगाई हो और वो 10 साल से बेरोजगार हो, उसको कोई सत्ता में जगह नहीं मिल रही है, भागीदारी नहीं मिल रही है, वो कितना परेशान होगा। अगर मान लीजिए दोबारा जनता मोदी को सरकार बनाने का मौका दे देती है तो ये 15 साल क्या बाहर रहेंगे? 15 साल में तो राजनीति में एक पीढ़ी बदल जाती है। तो आपको क्या लगता है, क्या इस देश में अराजकता रुकेगी? मेरा तो ये मानना है कि अराजकता बढ़ेगी, क्योंकि इनको पैसा देने वाले लोग हैं, ये इनका कमाई का टाइम है, इनको एजेंडा चाहिए और आज सोशल मीडिया एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म भी है और अराजक तत्वों को कवर करने के लिए सोशल मीडिया में बहुत सारे चैनल खड़े भी हो जाते हैं।
तो स्थिति यह है कि मुझे नहीं लगता कि अगले दस महीने आप लोग चैन से रह पाएँगे। इस देश में कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में एक दंगा प्रदर्शन होता रहेगा। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि क्या हम इन बातों का समर्थन करते हैं? क्या एज ए नागरिक हमें इस तरह के जो अराजक तत्व हैं जो एक टूल किट के माध्यम से, टूल किट मैं इसलिए कह रहा हूँ एक प्लान्ड एक्टिविटी के माध्यम से इस देश में अराजकता फैलाने का एजेंडा करते हैं, क्योंकि अराजकता अपने आप में एक कमाई का साधन है। अराजक तत्वों को स्पॉन्सर करने वाले बहुत हैं लोग दुनिया में। तो आप और हमको क्या करना चाहिए? क्या हमें जनता को जागरूक नहीं करना चाहिए कि इस तरह के अराजक तत्वों के साथ ना जुड़ें? क्या हम सोशल मीडिया का इस्तेमाल पॉजिटिव वे में जनता को एक्सप्लेन और एजुकेट करने के लिए नहीं कर सकते, जिन टूल्स का इस्तेमाल अराजक तत्व करते हैं? आपका क्या कहना है इस मुद्दे पर? सोशल मीडिया का इस्तेमाल इलेक्शन से पहले किस रूप में होना चाहिए? क्या हम सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों को एजुकेट करके अराजक तत्वों को साइडलाइन कर सकते हैं? आपका क्या विचार है? कमेंट बॉक्स में लिखिए। क्योंकि जब तक हम लोग जागरूक नहीं होंगे, हम लोग जो लोग भुलावे में आ जाते हैं, इग्नोरेंस में फंस जाते हैं, अगर हम उनको सही रास्ते पे नहीं लाएँगे तो अराजकता नहीं रुकेगी। तो इसलिए जो भी छोटा बड़ा रोल हम प्ले कर सकते हैं हमको करना चाहिए, नहीं तो इस देश के ऊपर कई लोगों की नज़र है जो इस देश का दोहन करना चाहते हैं, यहाँ के संसाधनों को एक्सप्लॉइट करना चाहते हैं, ताकि ये देश उनके काम आए, ये देश हमारे काम ना आए। आपका क्या सोचना है इस मुद्दे पे भी आप कमेंट्स बॉक्स में लिखिए। फिलहाल मुझे लगता है कि आप भी सोचेंगे कि 2024 में और क्या-क्या तमाशे होंगे। किसान टारगेट बन चुका, अग्निवीर टारगेट बन चुके, खिलाड़ी टारगेट बन चुके, अगला टारगेट कौन होगा? जरा सोचिए, कोई ना कोई तो होगा। क्या आपका एजम्पशन या गेस जो मैं सोच रहा हूं उससे मिलता जुलता है या अलग है? सोचिए और बताइए कि अगला टारगेट इन टूल किट आंदोलन जीवियों का कौन होगा, किसके माध्यम से देश में अराजकता फैलाएँगे। अगले दस महीने बहुत तमाशे होने हैं, आप भी देखेंगे, हम भी देखेंगे। तो निवेदन है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें। हम इस वार्तालाप को आगे बढ़ाएँगे कि किस तरह से इस देश में अराजक तत्व अपने रंग बदल रहे हैं और कौन-कौन लोग इनके पीछे हो सकते हैं। इस पे हम चर्चाएँ जारी रखेंगे। फिलहाल आपने वक्त निकाला, आपका धन्यवाद। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके लिए मैं आपका पहले ही thank you कह देता हूं। फिलहाल वंदे मातरम।